नारी ही समाज की निर्मात्री शक्ति है, क्योंकि वही समाज का धारण और संवर्धन करती है। उल्लेखनीय है कि बेटा यदि कुल का दीपक है तो बेटियाँ कुल की ज्योति हैं। ज्योति के बिना दीपक मिट्टी का मात्र बर्तन भर है। ज्योति से ही प्रकाश उठता है और अंधकार मिटता है। इसलिए यदि हमें अपने समाज में प्रकाश चाहिए तो हमें बेटियों के प्रति हो रहे घिनौने व घृणित कृत्यों को रोकने हेतु जागरूक होना पड़ेगा। यह टिप्पणी आज एक फैसले में एससी एसटी कोर्ट के एक्ट के विशेष न्यायाधीश राहुल कात्यायन ने अपने आदेश में की है और फैसला सुनाया है एक बलात्कार के अभियुक्त को ट्रिपल आजीवन कारावास की। क्या पूरा मामला है? दस साल पुराने मामले में सजा सुनाई गई है। इस पर आज चर्चा करेंगे। नमस्कार, मैं हूँ पंकज सिंह और आप देख रहे हैं eye india और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एसपीओ लालचंद गुप्ता जी। आपका स्वागत है बहुत बहुत।
नमस्ते नमस्ते।
तो 10 साल पुराने रेपिस्ट रेप के मामले में एससी एसटी एक्ट के विशेष न्यायाधीश राहुल कात्यायन ने जो सजा सुनाई है अभियुक्त को ट्रिपल आजीवन कारावास की, पूरा क्या मामला है और ट्रिपल आजीवन कारावास की सजा जैसी सख्त सजा सुनानी पड़ी है, इसको लेकर के हम सीधे चलेंगे जो इस पूरे मामले की पैरवी की है जिन्होंने एसपीओ लालचंद गुप्ता के पास, और उनसे जानेंगे क्या पूरा मामला है।
जी, यह वर्ष 2011 का मामला है। सत्रह वर्ष की लड़की उमा, जो जाति की धोबी है, अपने घर में सोई थी और रात्रि के 11 बजे अशोक यादव घर में घुस कर के उसको जान से मारने की धमकी देते हुए उसके साथ बलात्कार किया और उसको गंदी गंदी गालियाँ दिया। जब उसके घर वाले आ गए तो उनको भी गाली और जान से मारने की धमकियाँ दिया था। इस पर अभियोग पंजीकृत हुआ और विवेचना उपरांत आरोप पत्र न्यायालय प्रेषित किया गया, जो विचारण के दौरान आज इसमें अंतिम परिणाम घोषित किया गया। माननीय न्यायालय S C S T act Shri Rahul Katyayan महोदय ने इसमें ट्रिपल आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई है, क्योंकि इसके पूर्व अभियुक्त अशोक द्वारा इस के परिवार को सुलह करने के लिए बार-बार धमकाता था और मारने के लिए दौड़ाया था, जिस पर एक मुकदमा पंजीकृत हुआ था और उसमें भी अभियुक्त अशोक और उसके परिवार को सजा सुनाई गई थी। यह सजा दोबारा सजा हुई है, इसलिए धारा पाँच S C S T act में यह प्राविधान है कि यदि किसी अपराधी को दोबारा दोष सिद्ध किया जाता है तो उसमें उस पे लगाए गए आरोप में जो सजा है उसमें मैक्सिमम सजा का प्राविधान है और उससे दंडित किया जाएगा। ऐसी स्थिति में इसको धारा पाँच के अंतर्गत भी आजीवन कारावास के दंड से दंडित किया गया है तथा धारा तीन सौ छिहत्तर व three two five S C S T में भी आजीवन कारावास की सजाएं सुनाई गई है। इसमें अभियुक्त को चालीस हजार रुपये का जुर्माने के दंड से भी दंडित किया गया है।
तो इस तरह से डबल सज़ा दी गई है। कुछ दिन पहले कोर्ट ने इसी मामले में सज़ा सुनाई थी, चूँकि धमकाया था सुलह के लिए। उसके बाद ये जैसा कि एसपीओ साहब का कहना है कि इसमें प्रावधान है कठोरतम सज़ा देने का, और वो कठोर सज़ा दी गई है बलात्कार के मामले में। आपको बता दें कि जो जजमेंट है उसमें एक और टिप्पणी जज साहब ने की है, महिलाओं के प्रति अनुचित व्यवहार, यौन उत्पीड़न और उन्होंने कहा कि और हिंसा को कदापि सहन न किया जाए, बल्कि यौन उत्पीड़न व बलात्कार जैसे अपराधियों का सामाजिक बहिष्कार करते हुए कानून का सहारा लिया जाए। बालिका के अस्तित्व से ही समाज का अस्तित्व है, यदि बेटी बचेगी तो समाज बचेगा। इस तरीके से अपने आदेश में ये टिप्पणी भी आ, की गई है। आ, हम फिर चलेंगे एक बार एसपीओ साहब के पास और उनसे जानेंगे कि इस तरीके से जो ट्रिपल आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई गई है और जो अभियुक्त है अशोक यादव, ये मामला पूरा खैराबाद थाना इलाके का है, जो रात में सोते हुए घर में घुस जाता है और एक जो नाबालिग बच्ची है उसके साथ रेप करता है, उसमें ये सज़ा सुनाई गई है। ऐसी सज़ाएं जब मिलती हैं तो क्या लगता है कि जो बलात्कार जैसी घटनाएँ हैं उन पर अंकुश लगेगा और जो बेटियाँ हैं वो सुरक्षित महसूस करेंगी?
बिल्कुल। एक्चुअली यह अपराध, यह पत्रावली मिशन शक्ति से सूचीबद्ध है और इसमें प्रतिदिन जब जब ये नियत तिथि होती थी तो इसकी मॉनिटरिंग की जाती थी शासन से और शासन को इसकी सूचनाएँ भेजी जाती थी। इसमें हर स्तर पे अभियुक्त अपने बचने का प्रयास किया, किंतु कानून का हाथ इतना लंबा है कि कोई भी अपराधी अपराध करके नहीं बच सकता है। उसका स्थान जेल है और जेल में ही उसको रहना है। इस बात को यथार्थ साबित किया है माननीय न्यायालय द्वारा ट्रिपल आजीवन कारावास देकर। चूँकि अशोक यादव एक सर्कस किस्म का बहुत ही शातिर अपराधी है और इसने जो जघन्य अपराध एक सत्रह वर्ष की बालिका के साथ किया है और उसकी अस्मिता को तार तार किया है, उससे समाज में लोग जागरूक हुए हैं और ऐसे अपराधियों को कड़े से कड़े सजा दिलाने के लिए आगे बढ़ कर के आए हैं।
तो
इसके घर के लोग भी, इसके माता, इसकी पिता ने आकर के अपनी पूरी बातें बताई और अच्छे ढंग से साक्ष्य दिया है, जिसके आधार पर माननीय न्यायालय द्वारा इसको सजा सुनाई गई है।
जी। तो इस तरीके से S C S T act के जो विशेष न्यायाधीश हैं राहुल कात्यायन ने ट्रिपल आजीवन कारावास की जिस अभियुक्त अशोक यादव को सजा सुनाई है, उस आदेश में एक टिप्पणी और भी महत्वपूर्ण की है, वो यह है कि लड़कियों की प्राथमिकता आज भी अष्टमी और नवमी के कन्या पूजन जैसे कर्मकांड तक ही सिमट कर रह गई हैं। बड़ी टिप्पणी है, आ, क्योंकि व्रत उपवास के जरिए पूजा पाठ के लिए पूजा पाठ के जरिए लोग अपने कर्तव्यों की इतश्री समझ लेते हैं, बल्कि समाज के प्रत्येक व्यक्ति को ऐसे मौकों पर विकृत मानसिक पुरुषों से बेटियों को संरक्षित करने का संकल्प लेना चाहिए। ये टिप्पणी जो विशेष न्यायाधीश हैं S C S T act के राहुल कात्यायन ने की है। इसके अलावा भी उन्होंने एक महत्वपूर्ण टिप्पणी की है अपने उसी आदेश में कि अभियुक्त के इस कृत्य से पीड़िता की अस्मिता एवं आत्मसम्मान जीवन भर के लिए प्रतिकूल रूप से प्रभावित हुआ है। तो इस तरीके से टिप्पणियां भी समाज के लिए बहुत ही उपयोगी हैं आने वाले समय में, क्योंकि एक बेटी के साथ जितना घिनौना कृत्य हुआ था उससे बड़ी सज़ा भी सुनाई गई है। चूँकि ट्रिपल आजीवन कारावास की सज़ा अपने आप में नायाब कही जाएगी और निश्चित तौर पर जैसा एसपीओ साहब कह रहे हैं, जिन्होंने इस पूरे मामले की पैरवी की है, आने वाले समय में जरूर जो बलात्कार जैसा अपराध करते हैं वो सौ बार सोचेंगे, नहीं तो उनके लिए ऐसी ही सजाएं आगे भी मुकर्रर रहेंगी। जी।
एक एक चीज़ मैं और बताना चाहता हूँ। माननीय न्यायालय द्वारा अभी एक अप्रैल 2021 को एक गैर इरादतन हत्या के मामले में भी आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई है, जो वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे का मामला था और उसमें अभियुक्त को डबल आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई गई थी। वह अभियुक्त भी कन्विक्टेड है और उसको माननीय न्यायालय द्वारा अभी मार्च महीने में भी एक ऐसे मामले में, चूँकि वो भी सर्कस किस्म का आदमी था संजय सिंह, जिसने एक मछली विक्रेता को मारा पीटा, गाली दिया, जान से मारने की धमकी दिया और उसकी मछलियाँ फेंक दिया, क्योंकि वह उधार में उसको मछली नहीं दे रहा था, जिस पर ट्रायल हुआ। ट्रायल में साक्षियों का साक्ष्यांकन हुआ और माननीय न्यायालय द्वारा उसको चार वर्ष के कारावास से दंडित किया था और उसके बाद धारा 304 और three two five S C S T act में दिनांक 1 अप्रैल 2021 को पुनः आजीवन कारावास के दंड से दंडित किया है। तो इससे उस न्यायालय द्वारा S C S T court द्वारा सुनाए गए लगातार सजाओं से अपराधियों के हौसले पस्त हुए हैं। वादकारी और वादकारियों के हित की बात जो कही जा रही है, वो वादकारी, वो पीड़ित, अब उनके अंदर एक ऊर्जा आई है और वो अपराधियों को सजा दिलाने का संकल्प लिए हैं और लगातार उनको अपराधियों को सजा दे दिलाने में प्रयासरत हैं।
तो सज़ा पर सज़ा जिस तरीके से सुनाई जा रही है, उससे आपका कहना है कि वादकारी भी अब संकल्पित हो रहे हैं, उनमें भी जो विश्वास है और बढ़ रहा है और निश्चित तौर पर आने वाले समय में भी अब सज़ाओं का दौर शुरू हुआ है, ये बढ़ता जाएगा और उन लोगों के लिए ये बहुत ही गंभीर बात होगी जो ऐसा अपराध करते हैं, वो ऐसी सज़ाएं भुगतने के लिए तैयार रहें। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.